सो हाई दिस प्रभात रंजर राज की इस वीडियो में रिव्यू कर रहे होंगे HP Pavilion Arrow Laptop की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा कन्फ्यूजन दूर कर दूँ कि HP Pavilion Arrow अकेला HP Pavilion नहीं है HP Pavilion के अंदर 6 Laptop साते हैं इसमें पहला HP Pavilion 13, 14, 15, X360, HP Pavilion Arrow और HP Pavilion Gaming तो यह 6 Laptop साते हैं HP Pavilion के अंदर जिसमें हम आज की वीडियो में रिव्यू कर रहे होंगे HP Pavilion Arrow की तो इस वीडियो में हम कुछ चीजे डिसकास कर रहे होंगे सबसे पहले तो इसके Specification इस Laptop में क्या क्या चीजे मिल रहे हैं इसके कुछ Pros and Cons किन लोगों को इस Laptop लेना चाहिए और किन लोगों को इस Laptop से दूर रहना चाहिए तो सबसे पहले चालू करते हैं इनके Specifications के सात तो HP Pavilion Arrow के जिस Laptop के बारे में हम आज इस वीडियो में डिसकास कर रहे होंगे उसमें आपको Processor देखने को मिलने वाला है AMD Ryzen 5 7535U Processor जो की Equivalent है i5 13 Gen से तो उन्ही टेक्निकाल्टीज में चले तो 6 Cores और 12 Threads देखने को मिल रहे होंगे सुला जीबी का RAM होगा और 512 GB का SSD Internal Storage जो की Enough है एक Fast and Smooth Experience के लिए और अगर Graphics के बारे में बात कर ले तो इसमें आपको AMD Radeon की तरफ से Graphics Card देखने को मिल रहा है जो की GTA 5 Valorants जैसे गेम स्मूथली खेल पा रहा है इस Laptop में अब अगर हम बात कर ले डिस्प्ले की सब्सक्राइब कर देखने को मिलता है उससे थोड़ा और बेटर थोड़ा और बढ़ा है डिस्प्ले इसका बात कर ले अगर इसे क्या मैं सनलाइट में रखके चला पाऊंगा क्या सनलाइट में दिन तो नहीं पढ़ जाएगा तो बिल्कुल नहीं जहां यूजवल आम तौर पर लाप्टॉप 250 निट्स के डिस्प्ले के साथ आते हैं इसमें 400 निट्स का डिस्प्ले है जो कि काफी तगड़ा है अगर इसे आप सनलाइट में भी रखकर चलाते हो तो बात कर ले अगर हम इसमें स्क्रीन साइज की तो 13.3 इंच का स्क्रीन साइज मिल रहा है जो कि एक नोटबुक के बैटरी लाइफ देखने को मिल रही होगी लाइट वेट लैप्टॉप देखने को मिल रहा होगा लाइट वेट में अगर बात कर ले तो एच्पी ने खुद दावा किया है कि अभी तक का इनका सबसे लाइटेस्ट लैप्टॉप है 970 ग्राम का लोगों ने यहां तक बता लिए तो आठ से 9 गंटे इसका बैटरी बैक अप है और अगर हेवी टास्क कर रहे हो तो भी 5-6 गंटे अराम से चल जाता है यानि कि एक स्टुडेंट के हिसाब से एक ऑफिस वोइंग पर्सन के हिसाब से जिसे लैप्टॉप इधर से उधर कैरी करना होता है बहुत सूट और नहीं हेवी टास्क कर रहे हूं आप बात कर लेते किन लोगो को इस लैप्टॉप को साथ जाना चाहिए और किन लोग इस लैप्टॉप से दूर रहना चाहिए तो अगर आप कोडिंग के लिए बहुत तगड़ा लैपटोप ढूंड रहे हो day to day टास्क के लिए ब्राउजिंग के लिए अगर आपको प्रीमियम लेवल का लैपटोप चाहिए अगर आपको एक ऐसा लैपटोप चाहिए जो office going person हो professional बंदे हो ओफिस के टास्क करने होते है powerpoint, excel, msword जैसे टास्क अगर कर रहे हो और चाहते हो कहीं कुछ ना अटके बहुत smoothly चले मक्खन की तरह तो ये laptop उन सारी चीजों को आराम से संभाल लेगा ओफिस परसंस के लिए तो ये laptop समझी की बहुत premium सेग्मेंट में चला गया बड़ अगर कोडिंग के बंदे की साब से बात कर ले artificial intelligence, machine learning आपको android studio चलाना है development के टास्क करने है बहुत सही laptop निकल कर सामने आ रहा है क्योंकि इस laptop के दो सबसे खास point है, सबसे पहला तो इसका performance जो की बहुत तगड़ा है और दूसरा है इसका light weight जो कि आप कहीं carry करके लेकर जा रहे हो कुछ फर्खी नहीं पढ़ने वाला अराम से आप इसे carry कर सकते हो जहां पर इस laptop से जिन लोगों दूर रहना चाहिए वो है graphics intensive task अगर आपको बहुत heavy video editing करनी है heavy games खेलने है तब इस laptop से दूर रहे है लेकिन अगर games like आपको GTA 5 Valorant जैसे छोड़े मोडे games खेलने तो अराम से इस laptop से आ जा सकते हो कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी आप चा कर पाऊगे लेकिन अगर 4K video editing करना चाहते हो तब थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है उसके लिए आप एक बढ़िया graphics card वाला laptop लीजिये like RTX 3050 वाला type laptop तो ठीक है medium level of video editing करना चाहते हो YouTube के लिए वीडियो जो बनाना चाहते हो तो ये laptop आराम से संभाल लेगा मन बहलाने के लिए चोड़े मोटे games like GTA 5, Valorant ये सारे games खेलना चाहते हो तो आराम से संभाल लेगा और coding तो इसके बाए हाथ का खेले coding में आप चाहे development कर लो कुछ कर लो कहीं नहीं अटकने वाला laptop तो अगर आप एक student हो तो हर तरीके का task के बहुत आराम से संभाल लेगा और अगर engineering domain में में आ कर रहे हैं तो अगर आप 3D modeling कर रहे हो वो भी काम या अराम से लएक AutoCat, SolidWorks, Cat या अराम से संभाल लेगा ये laptop लेकिन अगर आप 3D analysis कर रहे हो 3D models को आप analyze कर रहे हो और heavy models को analyze कर रहे हो तब वहाँ पर थोड़े से आपको graphics intensive processor की ज़रुत पढ़ेगी लेकिन college में उतना ज् की जरुत ही नहीं पढ़ रहे होगी उतने heavy task college में नहीं करवाया जाते, mechanical, electrical, civil के बंदयों उतने heavy level of 3D modeling आप से करवाई ही नहीं जाएगी तो college level के लिए बहुत सही laptop निकल कर सामने आ रहा है, professional task के लिए बहुत सही laptop है, तो सिर्थ दो लोगों को इस laptop से दूर रहना बहुत सारे इस laptop के हैं, जैसे आपका performance बहुत तगड़ा है, display आप इसे sunlight में भी रखकर आराम से चला सकते हो, इसका weight तो अलग ही इसका approach बनता जा रहा है, जो कि HP के तरफ से दावा किया जा रहा है, सबसे light laptop है, इनका, बात कर ले इसमें, अगर keyboard की, तो इसमें आपको backlit keyboard देखने को मिलने वाला है, यानि कि अंधेरे में भी आप इसे अराम से यूज़ कर पाऊगे, white color का, आपको इसमें light देखने को मिलने वाला है keyboard में, जो कि आखों को जादा थोड़ा soothing लगने वाला है, कुछ दिक्कत नहीं हो रही होगी, तो pros तो बहुत है, अब बात कर ले और तब कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी, अराम से smoothly wifi वाला काम चल रहा होगा, फिर कभी कबर जैसे week में एक दो बार इसके screen एक दो सेकंड के लिए black पड़ जाता है, पर इतने सारे अगर प्रोज मिल रहे हो, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी, लोगों ने एक स experience रहा है इस laptop के साथ, तो कौन्स कुछ जादा नहीं है, इस laptop को लेकर सबसे बड़ी बात ये है कि performance इतना तगड़ा देखने को मिल रहा है, इतने पतले thin and slick laptop में, इसे तोड़ा सा design and look and feel wise दिखाने ही कोशिस किगी, ये MacBook Pro की तरह, but of course MacBook Pro जैसा है, दिखता ही है, उतना जाद तो आपको smooth experience नहीं मिल रहा होगा, Windows के laptop से, लेकिन अगर Windows में ही complete करें तो जिस price point पे आपको मिल रहा है, उसमें काफी तगड़ा performance, काफी तगड़ा एक value for money आपको provide कर रहा है, बात कर ले price की, तो आज के date में Amazon पे आपको 68 से 69,000 में आराम से laptop पढ़ जाएगा, जो की काफ आपको नीचे description में मिल जाएगा, अगर laptop पसंद आ रहा हो, तो नीचे description में दिये गए Amazon लिंक से आप इसे purchase कर सकते हो, आज के इस वीडियो में इतना ही, अब आप बताईए और किस laptop का आपको review चाहिए, comment section में लिखकर बताईए, आज के इस वीडियो में इतना ही, अगर व